के ले कर दो कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर अलगो камप के वीडियोटारल मैं मैं यहkerat दो Extremis देखेंगे हम कुछ और inputs इसमें आपके लेके आएं जिससे कि आपको copy trading करने में और भी ज्यादा मज़ा आएगा और बहुत ज्यादा facilities भी हम आपको यहाँ पर दे रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले चैनल को subscribe कर लिजे और वीडियो को like किजे और comment करके हमें बताये किस अलगा आपको वीडियो सबसे पहले दोस्तों मैं क्या करूंगा आपको trade करके दिखाऊंगा ठीक है तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास दो अलग-अलग empty force है इनको मैं side by side set कर देता हूं यह दोनो empty force मेंने अलग-अलग set कर दिये हैं जिसमें कि जो right side वाला मेरे पास empty four है वो मेरा master account है और जो left वाला है वो मेरा slave account है यानि कि वो उसमें copy होगा trade ठीक है तो सबसे पहले किसी भी symbol में हम लोग trade कर सकते हैं यहाँ पर देखें जिससे USD CAD पर मुझे buy करना है तो मैं जिससे buy का बटन प्रेस करूंगा आप देखेंगे दोनों account में trade चला गया और यहाँ पर आप देखेंगे आपकी अलग अलग profit और loss दिखा रहा है वो इस वज़े से क्योंकि दोनों account का spread जो है वो अलग अलग है उसके वज़े से किसी account में profit किसी में loss देख रहा है अब जैसे माल नीचे मुझे trade को close करना है तो मैं यहाँ पर close कर करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ अलग-अलग inputs मिलता है जिनको कि हम one by one test करेंगे सबसे पहला option यहाँ पर मिलता है आपको manual quantity on off अगर मैं इसको true करता हूं मैंने यहाँ पर इसको देखे true कर दिया और यहाँ पर quantity डली है 0.01 ओके तो अब ही हम जब trade डालेंगे यहाँ प बटन मैंने प्रेस किया आप देख सकते हो यहाँ पर 0.5 quantity गई है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि quantity जो गई है वह 0.01 गई है यानि कि अगर master मैं एक option डाल रहा हूं multiplier का multiplier का मतलब जितना भी quantity master का आएगा उससे दो गुना quantity आपका जाएगा जैसे मैं यहाँ पर one quantity डालूँगा तो यहाँ पर two जानी चाहिए ओके इसको भी हम लोग test करते हैं किसी और symbol में लेते हैं इस नए symbol में हम लोग इसको करेंगे और यहाँ प से आप multiply कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि master के account का दो गुना मेरे पास trade होना चाहिए यति गुना या चाहँ गुना जो भी आप चितना भी multiply लगाएंगे उसके साफ से trade हो जाएगा ठीक है यह trade भी मैंने close करते हैं उसके बाद अगला option यहाँ पर आता है properties में जाएंगे ह जहाँ पर आप देख सकते है point one quantity का buy आप जसे मैंने buy डाला आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे right side वाले में buy गया और left side वाले में sell गया है यानि कि ultra trade गया है जो भी trade इधर था उसका reverse trade इधर गया ठीक है यह भी चीज़ आपको समझ में आ गई होगी ठीक है अब मैं अगले input को जलता हूँ अगला जो input है वो यहाँ पर इस तरीके से कि आप expert की जब properties में जाएंगे तो आपको यहाँ पर मैं इसको normal कर देता हूँ और यहाँ पर दिया है copy specific symbol का मतलब है यहाँ पर आप जो symbol set करोगे सिर्फ उनी में trade जाएगा अभी मैं इसको true कर रहा हूँ आप य euro AUD में नहीं मारूँगा मैं AUD USD में मारूँगा यह symbol अपने पास है नहीं तो इसको हम new order करेंगे यहाँ पर मैं buy करूँगा तो अभी जैसे मैंने buy किया तो आप देख सकते हैं कि दूसरे account में यहाँ पर वो trade नहीं गया सिर्फ इसी account में यह trade गया क्योंकि हमने specific symbol select किये अब इससे अगला जो property है वह आप यहाँ पर देख सकते हो वह है यहाँ पर trade timing on off यानि कि अगर मैं एक trade का time डालता हूं उस time से उस time के बीच trade होगा और जब भी मैं square of time डालूँगा उस time पर trade square off हो जाएगा जैसे अभी अगर आप देखेंगे तो time हो रहा है पंदरा बच क कि तीस मिनट सम्धिंग कुछ हो रहा है ठीक है अभी मैंने okay किया तो अब यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर trade डालूँगा आप देख सकते हो अब देख सकते हो इस अगर में trade नहीं है क्योंकि इसमें भी time जो है एक बज़े से ज्यादा का time हो रहा है ठीक है अब मैं इसमें time change करता हूं और फिर से आपको दिखाता हूं अब फिर से हम लोग trade करेंगे euro gbp में trade करेंगे ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह trade आपका फिर से लगया क्योंकि हमने जो time set किया था उस time के zone के अंडर आता है यह दूसरा वाला mt4 तो यह थे अलग-अलग जू मैंने आपको दिखाए कि parameters जिसको आप change कर सकते हैं अपने इस आप से flexible बना सकते हैं अपने trade कौपियर को कौपियर के function में यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर मिल जाती है अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसको किस तरीके से आपको install करना है ठीक है यह दो account आपके पास demo के दो account आपके पास होने च ठीक है अभी मैं इसको extract करता हूं दुबार से तो जब हम इसको extract करेंगे दौनों file को तो यह extract करने के बाद हमें यहाँ पर इस तरीके से दो अलग-अलग folder दिखेंगे client EA और server EA तो जो client EA उसको हमें copyer में डालना है और server EA को हमें master में डालना है डालना के से कोई भी mt4 आप open data folder में गए उसके बाद MQL में जाना है आपको और experts में जाना है il चाने के बाद यहाँ पर इसको paste कर देना है ऐसे ही स्लेव वाला कर देना है उसके बाद आप एक setting करने है टूल में जाना है抑प्शन में जाना है और यह expert advisor में यह सारे động систем को enable करते है ठीक सारी complaint करना है उसके बाद आप जब यह apply करेंगे तो आपको इस तरीके का smiley यहां पर दिखाए देगा जैसे यहां पर आपको दिख रहा होगा ठीक है अब आपको एक काम और करना है आपको जाना है गूगल पे और गूगल से इसको इसको यूज किया है तो आपको इहां पर जाना है गूगल में और आपको लिखना है नोड सर्वर डाउनलोड या इंस्टॉल जो भी आप लिखना चाहिए यह पहली पहली वेबसाइट आएगी नोड जैस की उसमें से यहां पर 32-bit या 64-bit जो भी आपका है कंप्यूट और उसके حsols से आप डाउनलोड कर सकते हो डाउनलोड करके रन करना है ठीके रन करने के बाद यह वन टाइम प्रोसेस हो गया यह जितना भी भी में बता है सब बन टाइम प्रोसेस है मचूप Kelly में में जाना है यहां पर एक Silent Bay आपको सर्वर यह के अंदर नोड सर्वर वाली बस इसको करते ना जैसि तरीके से एक यहां पर फुला हो दिखेगा इसमें कनेक्शन देखर है अपको देखर और अंटा वरे हैं यह सर्वर्वर है इसको चलाकरे रखनाए इसको आप मिनिवाइस करके छोड़ सकते हो इसको क्लोस कर दिया तो ट्रेड्ड नहीं होगा मिनिवाइस ही करके रखना है ति उसके बाद आप ट्रेडिंग कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं इसकर ड Zac तो आप हमें call कर सकते हैं, Monday to Friday हम आपको demo देने के लिए ready हैं, morning 9.30 to 5.30 हम लोग available होते हैं, आप हमें call कर सकते हैं, call करके हम आपको demo दिखा देंगे, अगर आप purchase करना चाहते हैं, तो इसके दो version available हैं, एक source code के साथ, एक without source के साथ, आपको इसकी costing जो वो बता दी जाएगी, ज अच्छा लगा है, तो please हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाएगा, और वीडियो को like और comment करना तो बिलकुल भी मत बूलिएगा, तो चलिए दोस्तों, मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye, take care and happy trading.